गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आपका study I Q YouTube channel पर। हमारी चल रही थी रेलवे की सीरीज। रेलवे की सीरीज का आज हमारा डे 108 है और आज हम डिस्कस करेंगे मॉक टेस्ट नंबर 3। इससे पहले स्टार्टिंग के 90 डेज में हमने लगभग 1700 सवाल डिस्कस किए थे और वहाँ पर हमने कंप्लीट किया था रेलवे की मैथ्स का सिलेबस। उसके बाद जो अगला पार्ट था, 15 लेक्चर हमने डिस्कस किए थे रिवीजन क्लासेस के, उनमें हमने डिस्कस किए थे लगभग 700 से ज़्यादा सवाल। डे 106 से हमने स्टार्ट कर लिए थे मॉक टेस्ट। तीसरे नंबर का आज मॉक टेस्ट है। सेशन स्टार्ट करने से पहले ज़रूरी बात ये आपको दिख रहा है टेलीग्राम, टेलीग्राम पर जाएं, सर्च करें वासु study iq. ये अपना टेलीग्राम का चैनल है, यहाँ पर आपको क्लासेस की पीडीएफ मिलती हैं, प्लस में क्लासेस के लिंक मिलते हैं। नीचे वाला जो पार्ट है यहाँ पर आप अपने एग्जाम रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं उनको पूछ सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। और इन सेशन का हमारा जो प्राइम फोकस है वो ये रहता है कि कुछ नए टाइप के कैलकुलेटिव नेचर के सवालों को भी हम लोग शामिल करें और कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एसएससी ने, सीडीएस ने पूछी हैं, उनको भी इन्वॉल्व करने का प्रयास है। पुराने किसी भी क्वेश्चन को रिपीट नहीं किया जा रहा है यहाँ पर, तो आपको कई सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। एक काम तो ये करें, नोटबुक और पेन लेकर साथ में बैठें, अगर आपको वो सवाल आता है तो उसको तुरंत अटेम्प्ट करें। दूसरा ये है कि आपको ये लगता है कि इस टाइप का सवाल आपने नहीं कर रखा है तो उसको अच्छे से समझें और क्लास के बाद उसको अपने नोट्स के अंदर शामिल कर दें। और जो जो सवाल और जो अप्रोच मैं आपको स्टार मार्क करवा रहा हूँ उनको थोड़ा सा स्पेशली फोकस करें। सवाल नंबर एक में इसने क्या कहा, देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में इसने आपसे क्या कहा कि वन अपॉन में four point two six three ये दे रखा है, इसकी वैल्यू दे रखी है zero point two three four six और आगे नीचे वाला ही जो नंबर था आपके पास कौन सा, वन अपॉन में four point two six three, जिसकी वैल्यू क्या दे रखी है zero point two three four six, ये वैल्यू आपको दे रखी है। यहां पर बाद में नंबर दिया है तीन पॉइंट और तीन जीरो लगे हैं फिर पॉइंट लगा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हुआ, इस पूरे के पूरे नंबर में आपको चार प्लेस छोड़ करके पॉइंट लगाने हैं। क्या किया जाए, पॉइंट कैसे लगता है अभी, जैसे आपके पास वन है, इसमें आप दस का अगर भाग दे देंगे तो रिजल्ट क्या आएगा आपका पॉइंट वन आ गया। अगर आप इसमें सौ का भाग देंगे तो पॉइंट जीरो वन, अगर एक हजार का भाग देंगे तो पॉइंट जीरो जीरो वन आएगा। तो इसका मतलब अगर आप नंबर को सौ से डिवाइड करोगे दो पॉइंट उसमें बढ़ जाएंगे, हजार से डिवाइड करोगे उसमें तीन पॉइंट बढ़ जाएंगे, दस हजार से उसमें डिवीजन करोगे तो चार पॉइंट बढ़ जाएंगे। हमें यहां पर सॉरी चार प्लेस छोड़ करके आपका पॉइंट लग जाएगा। हमें यहां से चार प्लेस छोड़ने और इस पॉइंट को इधर शिफ्ट करना है। तो क्या करें, दस हजार का डिवीजन, दस हजार का डिवीजन करेंगे वो चला जाएगा ऊपर की तरफ, आ गया, ठीक है। दस हजार का डिवीजन किया है और अभी तक इसको हमने सोल्व नहीं किया, क्लियर। लेकिन एक बात बताओ, इसके अंदर अगर आप इस तरफ दस हजार का असल में देखा जाए तो मल्टीप्लाई हो चुका है, गुणा कर रहे हो तो ये तो पैटर्न पूरा का पूरा चेंज हो गया। तो इसके लिए क्या करें, जो दस हजार का आपने लेफ्ट में गुणा किया है, दस हजार का आप राइट में भी मल्टीप्लाई कर दो। और इस बात को हम ऐसा करते हैं, सोल्व कर लेते हैं। सोल्व करोगे तो एक दो तीन और चार, यहां पर आ जाएगा पॉइंट। तो वन अपॉन में जो बात क्वेश्चन में पूछी है वो आ गई। राइट साइड में जैसे ही आप दस हजार का गुणा करोगे ये पार्ट हटेगी और चारों के चारों पॉइंट आपके हट जाएंगे। तो रिजल्ट क्या आएगा, टू थ्री, एक मिनट गलत तो नहीं लिख दिया ना, हाँ सही है। रिजल्ट आपका आ गया टू थ्री फोर सिक्स, ये हो गया हमारा यहां से रिजल्ट, ऑप्शन सी। इतना सा ध्यान रखना है। एक बार अगर आपने सवाल कर रखा है तो फिर आप इस सवाल को चाहे तो वर्बली भी डील कर सकते हैं। चलो भाई सवाल नंबर दो की बात करें। डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ते टाइम हमने डिस्कस किया था बार का पैटर्न, एक इंपॉर्टेंट पैटर्न होता है। देखना जरा गौर से, अगर आप सवाल को देखते हो क्वेश्चन नंबर टू, तो आपने पाया कि 1.3 का बार है, इसको दो बार और मल्टीप्लाई किया माइनस वन, वो की वो बात ऊपर वाले नीचे रखी हुई है, बस नीचे क्या है आपका प्लस वन। तो सबसे जरूरी बात यह है कि आपको इसका सॉल्यूशन पता हो। 1.3 बार को क्या लिखा जा सकता है। दो तरीके बताए थे, एक तो एग्जाम अप्रोच ये थी आपकी, पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट पर बार लगा है उतनी बार नो, एक पर लगा है नो आ गया। पॉइंट को हटा करके सोचना होता था उसके बाद तो 13 और उसमें से ये वाला जो पार्ट जिस पर बार नहीं लगा उसको लिखते थे। 12 डिवाइड बाई 9 आ गया, 3 से काटोगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी 4 बाई थ्री। एक अप्रोच और भी सिखाई थी, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो इस बात को आप लिख लें वन प्लस पॉइंट थ्री का बार, और वन प्लस पॉइंट थ्री का बार लिखने का तरीका था three by nine, cancel out करोगे one by three, three LCM आ गया, सोल्व करोगे फोर बाई थ्री। ये जितना भी पार्ट है ये आपको अच्छे से सिखाया जा चुका है। आप चाहते या थोड़ा सा भी कॉमन सेंस लगाते तो आप इसको वर्बली डील कर सकते थे। चलो भाई 1.3 का बार उसकी वैल्यू चार बटे तीन आ गई, तो ऊपर क्या लिखा है चार बटे तीन, चार बटे तीन, चार बटे तीन, तो चार का क्यूब चौंसठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, माइनस का वन, नीचे ये की ये बात लिखी हुई है और प्लस का क्या है यहाँ पर वन। सत्ताईस का ऊपर नीचे गुणा करोगे तो चौंसठ माइनस सत्ताईस कितना बचेगा यहाँ पर सैंतीस, और यहाँ पर चौंसठ प्लस आपका सत्ताईस अस्सी, और ये कितना आ गया सात चार ग्यारह इक्यानवे। ये आपका रिजल्ट हो गया। एग्जाम में करने लायक यही बात थी। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि मान लो कोई पर्टिकुलर पार्ट है आप मिस कर रहे हैं उसको, या भूल चुके हैं कि भाई ये पार्ट हमने पढ़ा तो था लेकिन तरीका याद नहीं आ रहा है, तो जहां कहीं भी ठीक से सवाल होंगे, अच्छा खासा कहीं कॉन्सेप्ट का इन्वॉल्वमेंट होगा, बिल्कुल आपको एक एक बात सोल्व करके बताई जाएगी। चलिए भाई सवाल नंबर तीन की बात करते हैं। तीन नंबर में देखना जरा, तीन नंबर में देखो ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है, कुछ पर्टिकुलर वैल्यू दे रखी है और आपसे पूछा इसका रिजल्ट क्या है। देखो इसमें ए, बी और डी ऑप्शन तो आपके परफेक्ट रिजल्ट है, तो कैसे करें भाई इसको वैल्यू पुट से करने। वैल्यू पुट में सबसे इजी क्या है, या तो जीरो डिग्री रखो या फिर नाइन्टी डिग्री रखो। जैसे ही मैं थीटा की वैल्यू जीरो रखता हूं तो सी ऑप्शन में देखो साइन जीरो की वैल्यू जीरो होगी, तो पूरा का पूरा ऑप्शन आपका सी क्या बनेगा जीरो, और डी भी क्या बनेगा जीरो। तो ये वैल्यू आपकी कॉन्ट्राडिक्ट होगी, तो बेटर क्या रहेगा, ऑप्शन वैल्यू चेंज करो। कौन सी वैल्यू ले लें भाई, पैंतालीस डिग्री देखना, पैंतालीस में पहले का ऑप्शन एक माइनस एक, दूसरे का एक, चौथे का डी, पैंतालीस रखोगे one by two one by two, तो ये आएगा माइनस का वन बाई टू, कुछ भी कॉन्ट्राडिक्ट नहीं हो रहा है। तो आप स्टार्ट करते इस सवाल को यहां से, theta equals to forty five degree रखा, वन माइनस टू इंटू में साइन स्क्वायर पैंतालीस एक बटा दो, फिर आपका एक बटा दो अपॉन में देखना साइन की पावर चार, one by two one by two आ गया आपका, one by two one by root two होता है पैंतालीस, लेकिन पावर फोर है तो ये आ जाएगा वन बाई फोर प्लस का वन बाई फोर और माइनस क्या बन रहा है वन, ये इससे कट गया, one minus one by two ऊपर वन बाई टू आ गया, one by four one by four दो बार है तो ये भी वन बाई टू, तो ऊपर नीचे सेम वैल्यू है वन माइनस वन, रिजल्ट आपका जीरो आ गया, जो कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया आपका डी लिखा जा सकता है। चलो भाई सवाल नंबर चार की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में देखो इसने आपसे क्या कहा कि एक नंबर है और ये क्या है आपका ग्यारह से डिविजिबल है। नंबर लिख देता हूं मैं nine two five x eight five. Divisibility chapter हमने पढ़ा था, कई सारे नंबर की डिविजिबिलिटी के रूल थे, उनमें ग्यारह का रूल क्या था, ओड प्लेस पर आए हुए आपके जितने भी नंबर हैं, जैसे पहले प्लेस पर, तीसरे पर, पांचवें पर, इनको जोड़ लो, इवन प्लेस पर आए हुए नंबर को जोड़ लो, ठीक है, इन दोनों का ऐड करके डिफरेंस ले लो, आठ पांच तेरह नौ बाईस, बाईस में से आपको लेस क्या करना है, पांच प्लस एक्स प्लस दो, पांच दो सात प्लस एक्स कर दिया। आगे और लेस करोगे तो कितना आ जाएगा आपका पंद्रह माइनस एक्स, और ये क्या होना चाहिए, ये ग्यारह से डिविजिबल, या यूं कह लो इस पूरे की वैल्यू या तो क्या बने जीरो बने, या ग्यारह बने, या बाईस बने। मतलब ये देखा था हमने कि या तो वो जीरो हो जाए या ग्यारह का मल्टीपल हो। और रिमाइंडर थ्योरम भी हमने पढ़ रखा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर लिखा हुआ है ये ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए। इसके आपको पढ़ाते टाइम रीजन भी बताए थे कि ऐसा क्यों किया जाता है। चलो भाई मिनिमम वैल्यू रखनी है, चार ऑप्शन दे रखे हैं तो देखना जरा, एक रखोगे, दो रखोगे, तीन रखोगे, कहीं बात नहीं बन रही। जैसे ही आप x की वैल्यू चार रखते हो तो ग्यारह बटे ग्यारह ये क्या हो गया, इससे डिविजिबल हो गया। तो इसका मतलब वो x की मिनिमम वैल्यू जो पॉसिबल है वो हमारे पास क्या होगी, चार। चलो भाई एक आसान सा सवाल है, जल्दी से अटेम्प्ट कर दो, वर्बली अटेम्प्ट कर देना हो जाएगा।
देखो क्या कहा, आपको सवाल दे रखा है three minus nine minus three into eight division में टू, इसकी वैल्यू क्या है? आसान सी बात है, देखो सबसे पहले डिवीजन, ब्रैकेट में भी डिवीजन, आठ में दो का भाग दोगे चार, चार गुणा में तीन बारह, नौ में से बारह सोल्व करोगे, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा माइनस का तीन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तीन और तीन, यहां से अपना करेक्ट रिजल्ट क्या बन जाएगा सिक्स, ऑप्शन बी अपना करेक्ट हो गया। कुछ कुछ सवाल तो देखो बीच बीच में आसान आपको मिलेंगे। रीजन ये है कि मॉक टेस्ट का मतलब ये नहीं होता है कि सारे ही आपको वाहियात सवाल करवा दिए जाएं या सारे ही ऐसे सवाल उठा लें जो टिपिकल टिपिकल रहे हुए हैं, उससे आपका मोरल भी डाउन हो जाएगा। तो प्रयास ये रहा है कि इजी भी सवाल हो आपके पास, मॉडरेट भी हो और टिपिकल लेवल के जो सवाल हैं वो भी आपके सामने रखे जाएं। देखो इंपॉर्टेंट सवाल है आपका अलजेब्रा का सवाल नंबर छह। सवाल ऐसा है कि आप चाहें तो इसे वर्बली डील कर लें। देखो आपसे क्या पूछा है कि x cube plus one by x की क्यूब का रिजल्ट क्या होगा, ठीक है। ये आप तभी निकाल सकते हो जब आपके पास वैल्यू किसकी हो, x plus one by x की। ये वैल्यू जब आपके पास a निकल के आती है <coughs> तो ये वैल्यू आप क्या लिखते हो, a cube minus का थ्री, लेकिन वो निकल के तो आए पहले, तो आपके पास पहले स्क्वायर का पैटर्न है तो अंडर रूट में जाना है। अंडर रूट के लिए आपको क्या सिखाया था कि अंडर रूट तो होगा ही होगा, प्लस से प्लस में जा रहे हो तो यहां पर सात के साथ क्या होगा, दो ऐड होगा, नौ का अंडर रूट कितना आ गया तीन, ए की वैल्यू तीन आ गई। ये आपको अच्छे से सिखाया हुआ है कहां पर, जो हमने सात पैटर्न डिस्कस किए थे उसके बाद इन सात पैटर्न में हालांकि आ गया था, उसके बाद हमने डिस्कस की थी अपनी आठ वैल्यूज जिन पर ये पैटर्न वाले सवाल बनते हैं। सवालों का स्तर ये होता है कि इनमें आप ऑलमोस्ट जो सवाल है उनको वर्बली डील कर सकते हैं अगर आपकी इन सात पैटर्न पर ठीक कमांड है तो ठीक है। अगर कहीं बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन है तो वहां पर भी अगर आपको पैटर्न याद है तो आप थोड़ा बहुत लिख करके अपना काम चला सकते हैं। तो देखो सात की वजह से हमने x plus one by x की वैल्यू तीन निकाल ली, क्यूब करोगे यहाँ पर तीन का क्यूब माइनस तीन गुणा में तीन लिखा जाएगा, सत्ताईस माइनस नौ कर दिया तो अट्ठारह। क्या इतना डिटेल में करना था? अच्छा इसका ऑप्शन क्या है हमारे पास, मिसिंग है, ठीक है भाई, डी ऑप्शन नहीं है यहाँ पर, तो अट्ठारह इसका रिजल्ट होगा। एक बार के लिए मैं थोड़ा सा एग्जाम की तरफ भी आपको हिंट कर देता हूं कि अगर ये सवाल आप एग्जाम में देखते हैं तो कैसे डील करेंगे। X square plus one by x square की वैल्यू सात है, x cube plus one by x cube तभी निकाल पाएंगे जब हमारे पास वैल्यू होगी x plus one by x की। स्क्वायर से आप x plus one by x पर जाएंगे तो अंडर रूट करेंगे, प्लस से प्लस पर जा रहे हैं तो दो जोड़ेंगे, प्लस से माइनस पर आते तो दो लेस करते, तो अंडर रूट में सेवन प्लस टू नाइन, नौ का अंडर रूट तीन, x plus one by x की वैल्यू तीन आ गई, क्यूब पर जाना है तो तीन का क्यूब माइनस तीन गुणा में तीन, सत्ताईस माइनस नौ करोगे तो रिजल्ट आपका क्या आ जाएगा अट्ठारह। वर्बली किया जा सकता है। <coughs> सॉरी, सवाल नंबर सात देखना, फिर से एक बार का सवाल उठाया गया है। देखो आपको दे रखा है data zero point zero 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 nine. Solve करने की सिंपल सी अप्रोच थी कि पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट पर बार लिखा है उतनी बार क्या लिखते थे आप, नाइन। फिर इस बात को भूल जाओ क्या था, ये जो नंबर लिखा है इसको एज इट इज उतार दें। ट्रिपल जीरो नाइन लिखने का मतलब असल में नाइन ही है, नाइन से कट भी रहा है ऊपर नीचे कितनी बार, वन अपॉन में वन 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 वन। तो यहां से आपका रिजल्ट क्या बन गया, सी। एग्जाम के अंदर ये वाली बात लिखने की नीड नहीं थी, इतना सा आप लिखते फिर आपको पता चल रहा था कि इस पार्ट से कैंसिल आउट हो रहा है, तो आप सीधे सीधे इतना सा डेटा लिख करके इस सवाल को डील कर सकते थे। चलो भाई, सवाल नंबर आठ, एवरेज का सवाल देखना क्या कहा, पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत एम है। आपके पास पांच ओड नंबर हैं और किस नेचर के हैं, सक्सेसिव नेचर के, एवरेज एम बताया। अगले तीन विषम संख्याओं को भी शामिल कर लें तो औसत में वृद्धि कितनी होगी। देखो सबका एवरेज क्या चल रहा है आपका, एम। और जब भी कभी आपकी संख्याएं मान लो ओड हैं या इवन है, कितने के गैप से चलती हैं, दो दो के गैप से चलती हैं। तीन संख्याएं ऐड करोगे तो इसका मतलब नंबर के अंदर जो रेंज है आपकी वो छह बढ़ जाएगी। और एवरेज के अंदर आपको एक बात सिखाई थी कि जब रेंज छह बढ़ गई है तो इसका मतलब एवरेज तो उस लाइन के एकदम मिड में निकालना होता है अपने को, तो इसका मतलब इस साइड में आपने छह वैल्यू बढ़ा दी तो एवरेज इधर ऐसे खिसकेगा कि ये तीन तो इधर जस्टिफाई कर दे और तीन इधर जस्टिफाई कर दे। मॉक टेस्ट के अंदर जो बच्चा ये सवाल सीधे सीधे देख रहा है उसके ऊपर से जाएगा, या तो वो ये मान के चलेगा कि इस बात को रटना है, या फिर ऐसा करें आप इस चीज को समझना चाहते हैं, समझाया जा चुका है एवरेज चैप्टर के अंदर कि ऐसा क्यों होता है, तो वहां जाकर के देखें, एग्जाम्पल भी लिए हैं, सारा का सारा काम बताया। तो मैं आपको इतना ही कहना चाह रहा हूं कि जब आप तीन संख्याएं बढ़ाएंगे, दो दो के गैप से होती हैं, छह का इंक्रीज होगा, लेकिन तीन का इंक्रीज इस मिड पॉइंट से लेफ्ट के अंदर, क्योंकि ये खिसक जाएगा आगे, तीन उधर रह जाएंगे, तो एवरेज कितना बढ़ेगा भाई, सिक्स बाई टू। तो नया एवरेज क्या आएगा, एम प्लस थ्री। जिस भी बच्चे ने क्लास नहीं देखी है उसके लिए चैलेंज क्या होगा यहाँ पर, एक मिनट, यहाँ तो अच्छा औसत में वृद्धि आपको निकालनी है ना, नया एवरेज ही हो गया, ये आंसर हो गया, ठीक है। जिस भी बच्चे ने क्लास नहीं देख रखी है उसको ये सवाल रटना पड़ेगा, और जिस बच्चे ने देख रखी है उसके लिए सिंपल है कि पांच क्रमागत विषम संख्याएं, तीन आगे बढ़ाओगे, तीन का मतलब छह का गैप बढ़ जाएगा, और एवरेज में मिड पॉइंट की तरफ वो दो दो पार्ट में डिवाइड होगा, तो सिक्स बाई टू करोगे तो तीन का इंक्रीज। यहां पर वो चाहता तो यहां आपको कह देता कि भाई आपके पास पांच इवन नंबर है, तीन अगले नंबर को जोड़ा गया है, तो एवरेज में क्या इफेक्ट होगा, तो वही दो दो के गैप से चलेंगे। आपको यहां पर सवाल ये भी दे सकता था कि हमने यहां पर टोटल दस संख्याओं को बढ़ाया, एवरेज कितना बढ़ेगा, तो 10 संख्याओं का मतलब हो गया आपके पास कितना, 20 का गैप, तो 20 बाई टू, या 10 ओड नंबर बढ़ाओगे तो एवरेज भी 10 आगे बढ़ेगा, 10 ओड नंबर कम करोगे तो एवरेज 10 आपका डिक्रीज हो जाएगा। चैप्टर अगर आपने ईमानदारी से पढ़ा है तो ये सवाल वर्बली हो सकता है, नहीं पढ़ा है तो फिर वही चैलेंज रहेगा। चलो भाई सवाल देखना, थोड़ा सा जूम कर देता हूं इसको। सवाल नंबर 9 में इसने क्या कहा, 10 पुरुष या 12 महिलाएं एक ही काम को 10 दिनों में पूरा कर सकती हैं। अगर 5 पुरुष और 2 महिलाएं एक साथ काम करते हैं तो काम पूरा करने में कितना टाइम लगेगा। देखो सिंपल सी बात है, 10 आपके पास आदमी है, काम कितने दिन में करते हैं भाई, ये 12 दिन में। तो ये असल में देखा जाए तो क्या लिखी हमने, इफिशियंसी, और ये क्या लिखा, टाइम। तो इसकी वजह से क्या निकल के आता था हमारे पास, टोटल वर्क, ठीक है। और यही काम सेम टू सेम जो टोटल वर्क आया है, कितने, 12 महिलाएं, 12 वुमेन, और कितने दिन में भाई, 12 दिन में कर देती हैं। जब आप इसे सोल्व करेंगे तो आपके सामने आएगी आदमी और औरत की इफिशियंसी। देखो मैन अपॉन में वुमन आप यहां पर लिखेंगे तो आप पाएंगे कि ये 12 और 10 इधर चला गया, 2 से कैंसिल आउट किया, सिक्स रेशियो फाइव। आदमी की क्षमता 6 है, औरत की क्षमता कितनी है, 5। अब आपसे क्या कह रहा है कि अगर 5 पुरुष और 2 महिलाएं एक साथ काम करते हैं तो पहले काम तो देखो कितना है, काम या तो ये उठा लो या ये उठा लो। ये काम अगर आप उठाओगे तो टोटल वर्क कितना है, 10 गुणा एक आदमी की क्षमता 6, दिन कितने, 12। और यही काम आपको करवाना किससे है, 5 आदमी और 2 महिलाएं। 5 आदमी होंगे तो एक आदमी की क्षमता 6 है, 5 आदमियों की 6 गुणा 5 30, और 2 महिलाएं, एक महिला की क्षमता 5 है तो 2 की 10, 30 इनकी हो गई, 10 इनकी हो गई, सबकी क्षमता कितनी, 40। इफिशियंसी को टाइम से गुणा कर देते हैं, टोटल वर्क आपको ये करवाना है। ये कर लेते हैं भाई 16, ये कटा, 6 गुणा 3 18 बराबर आपका क्या आ गया, टी लिखा जा सकता है। जब आपको पढ़ाया था तो एक इंपॉर्टेंट बात ये भी बताई थी कि आप चाहें तो इस पार्ट को अवॉइड कर सकते हैं, रेशियो आप सीधे भी बना सकते हैं। आदमी का रेशियो इधर दिखेगा, औरत का इधर दिखेगा, तो सीधे ही काट देते हैं, आदमी की क्षमता 6, औरत की क्षमता कितनी, 5। तो एक लाइन आप अनवांटेड जो लिख रहे हैं उससे भी बचा जा सकता है। देखना जरा, n square minus fourteen n plus twenty four एक अभाज्य संख्या है, ठीक है, आपका एक प्राइम नंबर है। तो आपसे क्या पूछ रहा है, n की वैल्यू। देखो अगर आप इस सवाल को सीधे सीधे n की वैल्यू रख करके सोल्व करेंगे तो तो ये मामला क्या हो जाता है आपका, चैलेंजिंग।
हमेशा ध्यान रखना, बाई ऑप्शन अगर आप ट्राई भी करेंगे, इक्वेशन का फॉर्मेट है, जैसे देखें तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक फॉर्मेट है आपका, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इक्वल्स टू में या तो जीरो लिखा हो या कोई दूसरा नंबर लिखा हो तभी हम लोग उसे इक्वेशन कहते हैं, ठीक है। तो ये क्वाड्रेटिक का आपका फॉर्मेट है, इक्वेशन हालांकि नहीं है। सीधे अगर आप ऑप्शन से वैल्यू रखेंगे, जैसे तेरह रखें, तेरह का स्क्वायर चौदह गुणा तेरह, कैलकुलेशन थोड़ी सी चैलेंजिंग होती है। एग्जामिनर आपसे उम्मीद भी यही करता है कि आप सीधे सीधे कोई वैल्यू रखें और इस बात को चेक करें। तो बेटर क्या रहेगा, स्क्वायर का फॉर्मेट है, एन की वैल्यू है, आप इसे एक पार्ट कॉमन ले लो। ऐसा करने का फायदा ये होता है कि आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाती है। तो आपने एग्जाम में क्या किया, यहां से देखा स्क्रीन से और इस बात को लिख लिया। अब आप गए बाई ऑप्शन। बाई ऑप्शन में अगर मैं एन की वैल्यू ग्यारह रख दूं तो देखना ग्यारह, ग्यारह माइनस चौदह, तो आपके पास माइनस तीन, ग्यारह गुणा तैतीस, माइनस का तैतीस प्लस का चौबीस, तैतीस और चौबीस की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस नाइन। एक बात बताओ, नाइन क्या आपका प्राइम नंबर है? नहीं, ये हट गया। अगली वैल्यू फिर क्या चेक करें, एन की वैल्यू तेरह रख लो भाई, तेरह रखोगे तेरह और यहां पर तेरह माइनस चौदह माइनस एक, माइनस तेरह और यहां पर आपके पास कितना बचा है चौबीस, माइनस तेरह और चौबीस रखोगे तो कितना बच गया आपके पास ग्यारह। क्या ग्यारह प्राइम नंबर है? बिल्कुल है। तो ये आपका आंसर हो गया, ग्यारह आंसर नहीं हुआ, एन की वैल्यू तेरह आपका आंसर हुआ है। तो यहां पर ऑप्शन ए। यहां सिली मिस्टेक का भी चांस बनता है। सिली मिस्टेक का कैसे बनता है, जैसे रिजल्ट आपका क्या निकल के आया ग्यारह, ग्यारह तो वो प्राइम नंबर बना है। अब आप ऑप्शन के अंदर बी को हिट कर देते हैं, तो इस बात का भी ध्यान रखना नहीं, आपसे एन की वैल्यू पूछ रहा था, एन की वैल्यू जब आप थर्टीन रखते हैं तब आपका प्राइम नंबर निकल के आता है। आगे चेक करने की नीड है, क्यों चेक करें भाई, आपको ही पता है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक आपका प्राइम नंबर बन रहा है। चलिए भाई अगले सवाल की बात कर लेते हैं। सवाल नंबर ग्यारह क्या कहा, किसी ट्रायंगल के आधार को आगे बढ़ाने पर दोनों ओर बनने वाले बहिष्कोण 121 डिग्री 104 डिग्री हैं, त्रिभुज के सबसे बड़े एंगल की वैल्यू क्या है। तो सबसे पहले तो क्या करो, एक ट्रायंगल बनाओ, एक्सटीरियर एंगल बनाना है तो साइड को बढ़ा दिया, ठीक है, बढ़ा दिया। ये आप चाहते तो इधर भी बढ़ा देते, एक एक्सटीरियर एंगल आपका 121 डिग्री, दूसरा बनाना है आपको तो आप क्या करो, इसको इधर बढ़ा दो, आप चाहते तो इधर भी बढ़ा सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये एंगल कितना बनेगा 104 डिग्री। अब देखना इसे थोड़ा सा सोल्व कर लेते हैं। अंदर वाले एंगल की जो वैल्यू निकल के आएगी, ये पूरा का पूरा 180 डिग्री होगा, तो अंदर वाला जो एंगल होगा 76 डिग्री हो गया। इस वाले एंगल की बात करें, 120 में क्या जोड़ दें, 60 जोड़ दें, एक और बढ़ा हुआ तो एक कम कर दें, ये 59 डिग्री। 76, 70 और 50 120 हो गया, 9 6 15 135, तो यही हो गया। सबसे बड़ा पूछ रहा है तो इसका मतलब ये जो एंगल आएगा इनसे छोटा ही होगा, निकालने की नीड नहीं है, एक रफ आइडिया मिल गया आपको। आंसर अपना क्या हो गया 76 डिग्री।
चलो भाई सवाल नंबर 12 की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 में देखना क्या कहा। दो कार ए और बी दिल्ली से क्रमशः सुबह 8:30 पर और 9 बजे शिमला के लिए रवाना होती हैं। स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। दिल्ली से स्टार्ट हुई थी, पूछा क्या दिल्ली से कितने किलोमीटर की दूरी पर दोनों कार एक साथ होंगे। डिस्टेंस अगर आपको चाहिए तो आप क्या निकालोगे, स्पीड इनटू में टाइम। अब आपको ये नहीं पता चल रहा है कि 9 बजे जो दूसरी कार स्टार्ट हुई थी वो कितने घंटे में पहले वाली को पकड़ लेगी, तो पकड़ना है पहले तो। तो देखना जरा, पहली कार आपकी चली दिल्ली से, स्पीड कितनी है 40 किलोमीटर प्रति घंटा, साढ़े आठ चली। साढ़े आठ से नौ बजे तक आधा घंटा होता है, आधे घंटे में दूरी 40 गुणा एक बटा दो, बीस किलोमीटर इसने तय कर ली। अब इन दोनों कारों के बीच का जो गैप मेंटेन है वो कितना है, 20 किलोमीटर। टाइम हो चुका है 9 बजे। 9 बजे के बाद गैप मेंटेन है 20 किलोमीटर। आगे वाली जा रही है 40 की स्पीड से, पीछे वाली जा रही है पच-, 50 की स्पीड से। एक ही डायरेक्शन में है तो स्पीड रिलेटिव क्या होगी, बड़े में से छोटे को लेस कर दिया, 50 माइनस चालीस दस। डिस्टेंस अपॉन में स्पीड रिलेटिव, ये आ गया टाइम। इसका मतलब क्या हुआ, पीछे से जो कार चली है 9 बजे वो 2 घंटे में पहली कार को पकड़ लेगी। पीछे से जो कार चली है वो भी दिल्ली से ही तो चली है और उसकी स्पीड कितनी है, 50 किलोमीटर पर आवर। 50 की स्पीड से 2 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, 100 किलोमीटर। तो वो स्थान दिल्ली से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। ऑप्शन बी अपना यहां पर क्या हो गया, करेक्ट। चलो भाई सवाल नंबर 13 की बात कर लेते हैं। 13 इजी सवाल है और अगले वाला जो मॉक टेस्ट होगा अपना उसका लेवल काफी अच्छा मैंने रखा है, ठीक है। एक एक सवाल को ठीक ठीक तरीके से छांट करके उठाया गया है। रेलवे के पेपर भी मैं पुराने वाले देख रहा हूं पैरेलल के अंदर, कोई और ढंग का सवाल मिले या उसकी लैंग्वेज अगर चेंज करने को मिले तो बिल्कुल उसे भी हम लोग पूरा पूरा प्रयास करेंगे कि उठा लिया जाए। देखो सिंपल, सिंप्लीफाई करना है जस्ट आपको। साइन 30 की वैल्यू क्या हो गई भाई, वन बाई टू। कोस 30 की वैल्यू क्या लिखते हो, अंडर रूट तीन बटा में दो, माइनस टेन पैंतालीस की वैल्यू एक, एलसीएम कितना आ गया भाई दो आ गया। यहां पर one plus root three minus का टू, तो ये आ गया root three minus one divide by two. एकदम आसान सवाल है, कुछ एरर होने का चांस भी नहीं है इसमें तो। चलो भाई देखना जरा अगला सवाल क्या कहा। 18 टेबल पंखों को ग्यारह हजार छह सौ चौंसठ रुपए में बेचकर एक आदमी 10% का नुकसान उठाता है। 10% लाभ अर्जित करने के लिए 17,424 रुपए में कितने पंखों को बेचा जाना चाहिए। आपको एक शानदार सा पैटर्न पढ़ाया गया था कि आप क्या करो, डील करो एक आर्टिकल के साथ।
एक आर्टिकल की रेट के साथ, ठीक है। और फॉर्मेट क्या था भाई इसका कि आप ऊपर रुपए में वैल्यू लिख लो और नीचे परसेंटेज में। अब ये जो रेट लिखते थे हम लोग, ये किस टाइप की थी भाई? ये रेट कैसे भी हो सकती थी, आपका मन करे सीपी थी, आपका मन करे एसपी थी। एसपी भी अगर अलग अलग टाइप की है तो ये अलग अलग टाइप की एसपी हो सकती थी, ठीक है। ये पैटर्न आपको मेरे ख्याल से पढ़ा हुआ याद आ रहा है, क्योंकि अगर आप और कोई भी मेथड यहाँ पर प्रयास करेंगे तो उसमें आपका टाइम कंज्यूम होगा। देखो प्रॉफिट एंड लॉस का सवाल है, सवाल बिल्कुल आसान है, ऐसी कोई भी बात नहीं है जो आपसे सोल्व ना हो, लेकिन नेचर इसका क्या हो जाता है, कैलकुलेटिव। तो अगर आपको ये सटीक अप्रोच नहीं पता, ये अप्रोच बनी कैसे थी, बिल्कुल आपको एक्सप्लेन किया गया था कि रुपए में डेटा है, परसेंटेज में लिखा, दूसरे केस में रुपए का डेटा था, परसेंटेज में लिखा, पहले को दूसरे से डिवाइड किया था, फिर ऑल ओवर आपका ये कंक्लूजन निकल के आया था। तो देखना 18 पंखों को 11,664 में बेचा, रुपए में कीमत 11,664, लेकिन हमें तो एक पंखे की कीमत चाहिए तो बटा में 18 कर दें, कर दिया। ये कीमत आपने रुपए में लिख ली, एक पंखे की कीमत 10% का नुकसान, तो बेचा कितने में, सीपी आपकी 100%, सेलिंग प्राइस सही है तो 90% में बेच दिया, बराबर। अगले केस में क्या कह रहा है कि 17,424 रुपए में कितने पंखे बेचे, तो एक पंखे की कीमत क्या होगी, मैं मान लेता हूं एक्स पंखे बेचे तो एक पंखे की कीमत ये होगी, लाभ कितना मिल रहा है 10%, तो ये वाली जो एक पंखे की कीमत है ये 10% लाभ पर है, तो सीपी 100% 10 का लाभ ले लोगे 110%। आपको एग्जाम में देख करके सीधे सीधे ये पैटर्न फॉलो करना होता है और ये कई जगह आपका अप्लाई हो रहा था। सोल्व कर दें, परसेंटेज परसेंटेज जीरो खत्म हो गया। अब आपको पता है रिजल्ट परफेक्ट आएगा, पंखे पॉइंटों में तो आएंगे नहीं, तो जो भी वैल्यू आपको दिख रही है आपका मन करे उसको काट दो। जैसे 11 से इसको काटें, 11 से काटोगे 11 एक बार, 6 बचा 11 5 55, और कितना बचा आपके पास, एक मिनट, 11 से काटा एक बार, 6 बचा 11 5 55, 55 के बाद आपके पास कितना बचा 9, 11 8 88, 11 4 44, ठीक है। इसको फिर काट लेते हैं, जैसे 9 से इसको काट लेते हैं, इससे मत काट लेना, ये तो नीचे आएगा। 9 से इसे काटोगे, 9 का डिवीजन आपका एक बार 2 बचा, 9 गुणा में 2 18, 8 बचा, 9 9 आपका 81, 5 बचा, 9 6 54 हो गया। 18 7 126, टेबल याद है 18 की तो याद करवाई भी थी, 18 7 126, 18 गुणा 2 36, ये वाला पार्ट आपका इधर आ गया, x बराबर कितना भाई पंद्रह सौ चौरासी बटा में कितना निकल के आ गया, सब कुछ कट गया 72। अगर आगे भी नहीं सोल्व कर पा रहे हो तो 8 से एक बार और काट दें, 8 से एक बार काट दें 9 बार, 8 से काटोगे एक बार, 7 बचा आपके पास, 8 9 72, 6 बचा 8 8 64, 9 का फिर भाग दे दिया, 9 2 18, 9 2 18, रिजल्ट क्या आ गया 22, ठीक है।
सवाल का नेचर क्या है, कैलकुलेटिव है, इसलिए मैं आपको सीधे सीधे ये नहीं कहता कभी भी ये इससे कटेगा, ये इससे कटेगा और इसका रिजल्ट बाईस आएगा, नहीं। जहां कहीं भी संभावनाएं होंगी हर चीज का मैं प्रयास करूंगा कि आपको एक्सप्लेन करूं कि अगर आप इस सवाल में झिझकते हैं कि ग्यारह से ट्राई करूं या ना करूं, क्यों नहीं करोगे भाई, पंखों की वैल्यू एग्जैक्ट निकल के आएगी। ऐसा तो होगा नहीं तेईस पॉइंट पांच पंखे उसने बेचे हैं, ठीक है, ऐसा कभी भी नहीं होगा, परफेक्ट वैल्यू आएगी। तो यहां पर सीखने लायक ये बात थी कि आप किसी भी नंबर को काटना स्टार्ट कर दो, वो मस्ट है कि कटेगा ही कटेगा, ठीक है। सवाल भी इंपॉर्टेंट था और सवाल में कैलकुलेशन भी थी। सवाल नंबर पंद्रह देखना, आसान सा सवाल है। एक आपको डायग्राम दे रखा है, मेरे ख्याल से आपको साफ साफ दिख भी रहा होगा, मैं बना भी देता हूं फिर से। ये आपको दे रखा है यहां पर, और आर क्यू एंड पी ये आपको यहां पर दे रखा है। ये तेरह है, ये बारह है, तो जाहिर सी बात है ये कितना निकल के आएगा, पांच। थीटा की जो वैल्यू है वो आपको दे रखी है ये वाली, और कोस थीटा पूछ रहा है। ट्रिग्नोमेट्री में सबसे इंपॉर्टेंट बात हमने यही तो पढ़ी थी कि ट्रिग्नोमेट्री में क्या सीन होता है। जैसे आप ज्योमेट्री मेंसुरेशन की बात करें, एरिया जब निकालते हैं, तीन आपके पास बेस होते हैं, तीन आपके पास हाइट होती है, उनको आप कहें तो परपेंडिकुलर भी कह लें, ठीक है। लेकिन ट्रिग्नोमेट्री में क्या होगा, राइट एंगल ट्रायंगल पर ट्रिग्नोमेट्री लगेगी। अगर राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है तो कहीं ना कहीं उसके अंदर ऐसा मॉडिफिकेशन हुआ है कि राइट एंगल ट्रायंगल बना। और थीटा के सामने, थीटा को अगर आप किसी भी trigonometry sine cos tan cot sec cosec के साथ काम में लेते हैं तो सामने की भुजा क्या होगी, परपेंडिकुलर। नाइंटी के सामने आपका हाइपोटेनस होता है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो बेस कितना आ गया, पांच, बेस अपॉन में हाइपोटेनस। ये मेरे हिसाब से ऐसा सवाल था, डायग्राम आपको दे दिया, इसका मतलब नब्बे परसेंट काम आपका हो गया। तेरह बारह की वजह से पांच हो गया। एंगल के जो पास वाली जस्ट भुजा, एक तो हाइपोटेनस है, पास वाली भुजा क्या हो जाती है, बेस, बेस पांच हो गया, हाइपोटेनस आपका तेरह हो गया, तो रिजल्ट आ गया फाइव बाई थर्टीन। चलो भाई एक इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान से आप इस सवाल को रीड करें, तब तक मैं डायग्राम बना लेता हूं। देखो आपको क्या दे रखा है, P दे रखा है, सेंटर यहाँ पर A दे रखा है, इसकी टेंजेंट आपको दे रखी है यहाँ पर, यहाँ आपको दे रखा है एक मिनट क्या M, दूसरे केस में इधर से इसने एक टेंजेंट ड्रॉ कर रखी है, इस पॉइंट को नाम दे रखा है N, और इसका सेंटर आपको दे रखा है B, यहाँ टच करते हैं ये C। एक बार लैंग्वेज को देख लेते हैं। देखो सेंटर ए और बी, सेंटर ए वाले वृत्त पर स्पर्श करता है और बी एम पी इसकी टेंजेंट हो गई और बी जो सेंटर है जिसका वहां पर क्यू एन आपकी क्या होगी, टेंजेंट। एम पी की वैल्यू आपको दे रखी है पंद्रह, एम से लेकर पी की वैल्यू आपको पंद्रह दे रखी है। फिर देखना एन से क्यू तक की वैल्यू आपको आठ दे रखी है। फिर पी से लेकर ए तक की ये जो कंप्लीट वैल्यू है वो आपको कितनी दे रखी है, सत्रह, और बी से क्यू तक की जो कंप्लीट वैल्यू है वो आपको दे रखी है दस। आपसे पूछ क्या रहा है, ए से लेकर बी तक की दूरी। असल में देखा जाए तो ये इसकी रेडियस है, ये इसकी रेडियस, आपको रेडियस फाइंड करनी है। देखो टेंजेंट के साथ सेंटर से जब मिलाते हो एंगल 90 डिग्री आपका बनता है। पंद्रह सत्रह ये क्या बनेगा आठ। कैसे पता चला, ट्रिपलेट। आपको बार बार मैं कहता हूं कि ट्रिपलेट जितने भी टाइप के हैं वो याद रखने हैं, तो सर्च करें how to find triplets और आगे लिख दें vasu sir, तो आपको रीजन भी समझ में आ जाएगा कि ट्रिपलेट एक्चुअल में बनाए कैसे जाते हैं और कितने टाइप के अपनी एग्जाम में काम आते हैं। एक वीडियो बनेगा, जितने भी टाइप के हैं उनको एक नोटबुक में रख लें। बीच बीच में आप रिवीजन करेंगे, जैसे पाँच बारह तेरह पता ही आपको, आठ पंद्रह सत्रह हो गया, नौ चालीस इकतालीस हो गया, इस टाइप से कई सारे बनते हैं। ठीक, ये आठ आ गई। देखो नाइन्टी के सामने हाइपोटेनस दस हो गया, ये आठ हो गया, ये छः। तो एक बात बताओ, ये भी रेडियस है तो इसकी वैल्यू भी आठ होगी, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है छः, तो ए बी की वैल्यू यहां से क्या निकल के आ गई, फोर्टीन। ठीक, हालांकि इसने डायग्राम दे रखा है, अगर आपकी ठीक कमांड है ट्रिपलेट पर तब आप इस सवाल को वर्बली डील कर सकते हैं, बनाने की नीड नहीं थी क्योंकि डेटा आसान है। ट्रिपलेट इस रेंज में आपको दे रखे हैं जिस रेंज में आपने याद कर रखे हैं, तो फिर से डायग्राम बनाने की नीड नहीं थी। आप प्रयास करके देख लें, सोल्व कर ले जाएंगे। चलो एक नकली सा सवाल दे रखा है, कोण बी ए सी की वैल्यू पूछी है। बी ए सी कौन सा है भाई आपका डायग्राम है ये वाला, ये कितना है सिक्सटी टू डिग्री, ये कितना आपका एक सौ दस डिग्री। आपने एक छोटी सी बात पढ़ी होगी, सोल्व करने को ऐसा भी कर दो, इधर वाला एंगल सत्तर आ गया, सत्तर और बासठ आपका एक सौ बत्तीस आ गया, तो इसके अंदर कितना निकल के आएगा आपका अड़तालीस डिग्री, ठीक है, अड़तालीस डिग्री। एक बात और भी पढ़ाई थी कि किसी भी ट्रायंगल के दो इंटीरियर एंगल का सम तीसरे एक्सटीरियर के बराबर, बासठ को में क्या ऐड करें एक सौ दस बने, बासठ अगर ये साठ होता, साठ के अंदर आप चालीस ऐड करते सौ बन जाता, इसमें चालीस ऐड करोगे एक सौ दो बनेगा, एक सौ दो में आठ और ऐड कर दो तो अड़तालीस आपका क्या आ गया यहाँ पर रिजल्ट। ठीक, ये इजी सवाल था। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, सवाल नंबर अपना अट्ठारह, लैंग्वेज को देखना जरा। दो साल के अंत में पचास हजार रुपए की राशि पर साधारण ब्याज कितना है, चार हजार रुपए। समान अवधि के लिए समान दर पर उसी राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। देखना, हर साल साधारण ब्याज कितना मिलेगा? पहले साल 2000 मिलेगा, दूसरे साल भी 2000 मिलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है भाई? 2000 रुपये ब्याज एक साल में मिला, किस पर? 50,000 पर। प्रतिशत में बदलना है, गुणा 100, चार जीरो है, तीन और एक चार, पाँच दो दस। रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारी यहां से कितनी आ गई? 4%। ये आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रही है। अब एक बात बताओ, पहले साल का साधारण ब्याज 2000 है, दूसरे साल का भी 2000 है, और दूसरे साल इस ब्याज पर ब्याज और मिलता है, 4% निकालोगे, परसेंटेज दो जीरो खत्म कर देगा, बीस चालीस अस्सी। तो टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट अगर आपको निकालना होता तो दो दो चार हजार अस्सी, चार हजार अस्सी कौन सा ऑप्शन है भाई आपका? ऑप्शन बी। ये रिजल्ट हो गया। ये सवाल <clears throat> आसान है, इसको लिखने की नीड नहीं थी, इसे भी आप वर्बली कर सकते थे, क्यों? डेटा फिर से वही आसान है। चलो इसका तो रिजल्ट बता दो जल्दी से क्या होगा। In the figure if angle A equals to 100 degree, angle C equals to में क्या होगा? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है आपका ABCD, आमने सामने के एंगल्स का सम क्या होता है? 180 डिग्री। अगर ए की वैल्यू 100 डिग्री है तो इसके जस्ट सामने का एंगल क्या है? सी। सी की वैल्यू कितनी होगी? 80 डिग्री। ऑप्शन सी यहां से हमारा करेक्ट हो गया। आगे देखो आपसे क्या पूछा है, द वैल्यू ऑफ 151 का स्क्वायर माइनस 149 का स्क्वायर। कौन सा पैटर्न दिख रहा है भाई? अलजेब्रा का पैटर्न याद करो, x square minus y square ये दिख रहा है। एग्जामिनर आपसे क्या उम्मीद करता है? एग्जामिनर आपसे उम्मीद करता है कि आप सीधे सीधे इस सवाल को सोल्व करके देखें। अगर आप अलजेब्रा का फॉर्मूला नहीं लगाएंगे तो सवाल बड़ा कैलकुलेटिव है, फॉर्मूला लगा लेंगे तो यही बात आप ऐसे लिख सकते हैं, x माइनस वाई इंटू में x प्लस वाई। अब देखो x की वैल्यू एक सौ इक्यावन, y की एक सौ उनचास, x माइनस वाई करोगे दो आ जाएगा, x प्लस वाई 151 में 149 ऐड किया, एक उठा के एक सौ उनचास को दे दो, डेढ़ सौ डेढ़ सौ कितना आ गया आपका 300, सम कितना बन गया, सॉरी मल्टीप्लाई करोगे 300 गुणा में दो छह सौ, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो गया। देखना जरा इसको फिर से थोड़ा सा और जूम कर देता हूं, प्रॉपर दिख जाए। चलो देखो दिए गए डायग्राम के अंदर एक ट्रायंगल एबीसी समद्विबाहु त्रिभुज है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। एबी बराबर आपको एसी दे रखा है, एडी जो है वो परपेंडिकुलर किस पर आपका बीसी पर, बीसी की वैल्यू 6 दे रखी है, एडी की वैल्यू आपको 4 दे रखी है। अब देखो आइसोसेलेस जो भी ट्रायंगल होते हैं आपके जितने भी, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, तो जो साइड इक्वल नहीं है उसके ऊपर अगर सामने से आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये इसे दो हिस्सों में डिवाइड करती है। रीजन क्या है अगर समझना चाहें तो देखो, इसकी वैल्यू एक्स एक्स ले लूं मैं क्योंकि दोनों इक्वल बताई है। ए डी की वैल्यू आपको चार बताई है। अगर आप इधर से इक्वल ना भी करते और सोल्व करते तो क्या आता ये अंडर रूट में एक्स स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, इधर से सोल्व करते तो अंडर रूट में एक्स स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर। तो हम लोग ये कह सकते हैं आइसोसेलेस ट्राइंगल में जब भी कभी दो जो साइड आपकी सेम है उनके बीच से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, सामने वाली साइड को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करता है। कर दिया। आपको बीसी की वैल्यू छह दे रखी है, ये कितनी हो जाएगी आपकी तीन तीन। आपसे पूछा ए बी की वैल्यू तीन और चार की वजह से क्या आ जाएगी पांच। ये भी सवाल ऐसा है कि आप इसे वर्बली डील कर सकते हैं। चलो भाई अगला सवाल देखना जरा क्या कहा। एक कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल और जिनकी लंबाई छह मीटर, चौड़ाई चार मीटर, ऊंचाई चार मीटर है। एरिया आपसे पूछा है, एरिया ऑफ वॉल्स आपसे पूछा है। एरिया ऑफ वॉल्स आपको बताया था मेंसुरेशन थ्री डी पढ़ाते टाइम कि बेस पेरीमीटर इनटू में हाइट करते हो तो आपका क्या निकल के आता है, एरिया ऑफ वॉल्स, ये लिखा जा सकता है। अब देखो बेस पेरीमीटर क्या होगी, रूम है आपका छह लंबाई चार चौड़ाई, छह लंबाई चार चौड़ाई, छह चार दस, छह चार दस, बीस हो गई आपकी बीस बेस पेरीमीटर। हाइट आपके पास कितनी है चार, तो एरिया ऑफ वॉल्स कितना आ जाएगा एटी। ये भी आपके पास ऐसा ही सवाल है, आप चाहे तो इसे वर्बली डील कर सकते हैं। देखो आगे का सवाल रेशियो से उठाया गया है। सवाल क्या है, ए रेशियो बी तीन अनुपात पांच है, बी रेशियो सी आपका दो अनुपात तीन है, A ratio B ratio C क्या होगा। ए से बी है फिर बी से सी है, एक सीक्वेंस ही आपका। एक तो जो हमारी सबसे सटीक एग्जाम अप्रोच थी वो क्या थी भाई, ए को बी मीडिएटर है, ए का ए की वैल्यू दूसरे मीडिएटर से गुणा कर दो, ए की वैल्यू तीन, अगला मीडिएटर क्या है बी, दोनों में मीडिएटर की भूमिका निभा रहा है, तीन गुणा दो छह, बी दोनों में मीडिएटर है, बी की बी से वैल्यू कर दो, पांच गुणा में दो दस आ जाएगी। सी अगले पार्ट में है, सी की वैल्यू तीन है, उसको पहले मीडिएटर पांच से गुणा करोगे पंद्रह। इस अप्रोच का तो कोई तोड़ ही नहीं है देखो, ठीक है, ये सबसे बेस्ट अप्रोच थी। और जब भी कभी आपको तीन लोग दिए हो जाए तो उस केस में बिल्कुल आप इसे सीखें। अगर आप इस चीज को सीख जाते हैं और अगर मान लो ये रेशियो ऐसा होता A ratio B A ratio C, उस केस में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, जबकि आपको बता रखा है कि ए बी सी का रेशियो कैसे निकलेगा, एक लाइन में सीधे सीधे लिख सकते थे। बाई चांस मान लो आपको ये लग रहा है कि नहीं आप तो कंफ्यूज हो रहे हैं, तो क्या करो, सीक्वेंस सेट करो, A ratio B, B mediator है तो यहां यहां लिखना पड़ता है इसको मीडिएटर को। ए रेशियो बी की वैल्यू कितनी है तीन अनुपात पांच, बी सी की वैल्यू कितनी है दो अनुपात तीन। A ratio B ratio C निकलेगा, तीन गुणा दो छह, ए की वैल्यू बी की वैल्यू सी की, बी की वैल्यू पांच गुणा में दो दस और सी की वैल्यू पांच गुणा में तीन पंद्रह। ये आपका रिजल्ट आ गया। सबसे बेस्ट ये है। असल में देखा जाए तो एग्जाम अप्रोच आपकी ये है।
चलो भाई सवाल नंबर 24 की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। 24 में देखो, अंकित मूल्य 5040 रुपए वाली वस्तु को 40% छूट पर बेचने से एक व्यापारी को 20% का लाभ होता है। तो आपको यहां पर लाभ की राशि बतानी है। आपको ये पता है कि कॉस्ट प्राइस से आप किस में जा सकते हो, सेलिंग प्राइस में। ऐसे ही आप मार्क प्राइस, अंकित मूल्य से आप विक्रय मूल्य में जा सकते हैं। तो एक रिलेशन तो इनका बन सकता है, एक रिलेशन इनका बन सकता है। मान लो आपने कॉस्ट प्राइस क्या मान ली, एक्स रुपए, ठीक है, और एक व्यापारी को 20% का लाभ हुआ। यहाँ पर एक्स रुपए की चीज एक्स के 120% में बिकेगी, सेलिंग प्राइस वही तो होती है ना, 100% सीपी 20% का लाभ, तो एक्स का 120% सोल्व करके लिखोगे तो छह बटे पांच। क्या लिखा है भाई हमने, एसपी को। ऐसे ही मार्क प्राइस उसने कितनी बताई है आपको, 5040। ये तो मार्क प्राइस है, मार्क प्राइस पर 40% का डिस्काउंट दे दिया तो मार्क प्राइस के 60% पर बेचेगा। 60% की वैल्यू क्या लिखते हैं हम लोग, थ्री बाई फाइव। सोल्व कर लेते हैं, 5 से आपका 5 कट गया, 3 से काटोगे दो बार, 2 का डिवीजन कर दोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, 25 20। ये क्या है, कॉस्ट प्राइस। लेकिन आपसे इस सवाल में कॉस्ट प्राइस नहीं पूछे, हालांकि देखो चालाकी की है इसने, ऑप्शन डाल भी रखा है 25 20। आपसे पूछा है लाभ कितना होगा, सीपी का 20% लाभ हो रहा है तो सीपी का वन बाई फाइव निकाल दो, 5 का भाग 25 में, इसमें जा नहीं रहा है, 20 में जाएगा 4 बार। असल में आंसर ये है। तो यहां भी सिली मिस्टेक होने के चांसेस थे कि आपने सोल्व किया, 25 20 लिखा, सवाल को ठीक से नहीं पढ़ा, सीधे सीधे ऑप्शन डी को टिक मार दिया। एक्चुअल में उसने आपसे प्रॉफिट पूछा था, रुपए में कितना होगा, सीपी का 20% निकालोगे, रिजल्ट ऑप्शन बी आ गया। चलो भाई अगला सवाल रीड करो। टाइम आपको बहुत ज्यादा नहीं दिया जाता है यहां पर। देखना क्या कहा, एक परीक्षा में अनीता ने 31% अंक हासिल किए, 16 अंकों से फेल हो गई। सुनीता ने 40% अंक प्राप्त किए और पास होने के लिए आवश्यक से अधिक 56 अंक प्राप्त किए। पास होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने, सिखाया हुआ है बार बार। देखो एक ने 31%, एक ने 40%, दोनों के बीच का गैप कितना है, 9%। 9% की जो वैल्यू है असल में किसको बताती है, 9% पास लाइन, एक पास लाइन से नीचे है कितने अंक, 16, एक पास लाइन से ऊपर है कितनी, 56। तो यहाँ 31%, यहाँ 40%, यहां से यहाँ परसेंटेज में तो 9 बन गया, लेकिन अंक कितने, 16, और 16 में जोड़ोगे 56, कितना आ गया अभी, 16 में 56 जोड़ दिया, 6 6 12, 72।
नौ को बेहतर बनाया, परसेंट वैल्यू को एक्चुअल में डालना है, आठ से गुणा कर दो। पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए भाई? इकतीस परसेंट में सोलह नंबर और जोड़ दो। इकतीस परसेंट को एक्चुअल वैल्यू में लाना है तो आठ से गुणा कर दो। इकतीस परसेंट लाकर तो फेल ही हो रही थी, उसमें सोलह नंबर और ऐड करें तो पास हो गया। चलो भाई, आठ गुणा एक आठ तीन चौबीस प्लस कर दिया आपने सोलह, तो ये कितना आ गया? दो सौ चौंसठ। ये आपका हो गया भाई correct result, option B correct है। ठीक है, ये भी आसान कैटेगरी के सवाल हैं तो इनमें कोई खास दिमाग लगाना नहीं है आपको। देखना जरा, इसने क्या कहा कि टू वाई माइनस फाइव का होल क्यूब में y का कोफिशिएंट या फिर गुणांक क्या होता है। अगर आप इस फॉर्मूले को गौर से देखें तो ये फॉर्मूला क्या है, a माइनस बी का होल क्यूब। इसे जब आप सोल्व करते हो तो क्या करते हो, a का क्यूब, दूसरा पार्ट है माइनस बी का क्यूब करोगे तो माइनस बी क्यूब, फिर क्या लिखते हो आप थ्री इंटू में ए स्क्वायर और ये बी माइनस का है तो यहाँ क्या बात लिखी जाती है थ्री ए स्क्वायर बी। फिर आगे करते हो थ्री इंटू में ए इंटू में माइनस बी का स्क्वायर, तो ये तो प्लस हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर। असल में ऐसे ही लिखा जाता है। आपसे उसने क्या दिया, आप सॉरी आपके सामने उसने रखा टू वाई माइनस फाइव का होल क्यूब, कोफिशिएंट किसका भाई आपका वाई का। वाई कहां पर है, ए की तरह बिहेव कर रहा है, यहां पर इन्वॉल्व हो रहा है वाई के मल्टीप्लाई में जो कुछ भी है। तो देखो पहली जो टर्म बनेगी इसको भी छोड़ दो साइड में, फॉर्मूला याद है, इसका क्यूब फिर इसका क्यूब फिर थ्री इंटू में इसका क्यूब इसका स्क्वायर इंटू में ये, और फिर एक टर्म बनेगी थ्री इंटू में पहली टर्म इंटू में अगली टर्म का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर पच्चीस, ये बन गया। Y का कोफिशिएंट कितना है, पच्चीस गुणा दो पचास गुणा तीन एक सौ पचास, ये y। तो इसका मतलब y का जो कोफिशिएंट है यहां पर क्या बनेगा एक सौ पचास। ठीक है, जिस बच्चे की आपको कहा था अलजेब्रा पढ़ाते टाइम कि जो स्क्वायर के पैटर्न है और जो आपके क्यूब के पैटर्न है उन पर आप एक अच्छी खासी अपनी कमांड रखें। अच्छी खासी कमांड रखेंगे तो एक कोफिशिएंट वाले सवाल ऐसे हैं, फॉर्मूला याद नहीं होगा तो एग्जाम हॉल में दिमाग लगाओगे। हालांकि इनको भी डिराइव करना तक भी सिखाया था कि माइनस प्लस की भी कहीं इश्यू ना हो आपके दिमाग के अंदर। फॉर्मूला याद होगा सीधे सीधे कर लोगे, फॉर्मूला याद नहीं होगा कोई गड़बड़ होगी, और हो सकता है जैसे ऑप्शन एक माइनस का भी है तो कहीं ना कहीं आप एरर कर दें। चलो भाई एक बड़ा सा सवाल आपके सामने, देखना जरा क्या कहा कि एक लाख पचास हजार रुपए की धनराशि को ए, बी और सी के मध्य इस तरह विभाजित किया जाता है जिससे उन्हें क्रमशः बीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट प्राप्त हो। ठीक है, ए को उतनी धनराशि प्राप्त हुई जितनी उसे एक और धनराशि के बंटवारे में मिली थी, जिसे उन तीनों के मध्य क्रमशः पचास परसेंट, तीस परसेंट और बीस परसेंट के प्रतिशत में विभाजित किया गया था।
ज्ञात कीजिए बी को उन दोनों बंटवारों में कुल कितनी धनराशि मिली। अब थोड़ा सा ध्यान से बात को समझना। ए, बी और सी के मध्य पहले केस में पैसा बटा 20 परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट, टोटल सौ परसेंट हो गया। रेशियो ले लें, दो रुपए मिले इसको, तीन मिले इसको, पांच मिले इसको, ठीक है। सेकंड केस की बात कर लेते हैं। सेकंड केस में देखना जरा, पचास, तीस, अस्सी और सौ, सौ परसेंट पैसा डिस्ट्रीब्यूट हुआ, पांच रुपए इसको आए, तीन इसको आए, दो इसको आए। लेकिन इंपॉर्टेंट बात ये थी, इंपॉर्टेंट बात इसने ये कही कि भाई जब भी कभी आप डिस्ट्रीब्यूशन करोगे, पहले केस में ए को जितने रुपए मिले हैं दूसरे डिस्ट्रीब्यूशन में भी ए का परसेंटेज हालांकि चेंज है लेकिन रुपए सेम मिल रहे हैं, तो रुपए सेम करने कैसे करें भाई, इस दो और पांच को इक्वल करना, एलसीएम क्या आएगा दस, तो ऊपर वाले को मैं पांच से गुणा कर दूं और नीचे वाले को मैं गुणा किससे कर दूं, दो से, तो मेरी कंडीशन जस्टिफाई हो गई कि पहले केस में भी ए को दस रुपए मिले और दूसरे केस में भी ए को दस रुपए मिले। आपको क्या चाहिए, बी का हिस्सा। बी का हिस्सा कितना है, पहले केस में पांच गुणा तीन पंद्रह, दूसरे केस में तीन गुणा दो छह। कंपेयर किससे करें, डेढ़ लाख से। डेढ़ लाख का डिस्ट्रीब्यूशन पहले केस में हुआ था, तो देखना जरा एक लाख पचास हजार रुपए किसमें डिस्ट्रीब्यूट हुए थे, पहले केस में। किस अनुपात में, दो तीन पांच, और हमने पांच से गुणा किया इजी करने के लिए, अदरवाइज कंडीशन जस्टिफाई नहीं हो रही। तो पांच तीन आठ दो दस गुणा पांच पचास, पचास बताता है किसको, एक लाख पचास हजार को, एक की वैल्यू अपॉन में पचास आ जाएगा। ये इससे कट गया, इससे इसको काटोगे तीन हजार आ गया। बी का हिस्सा कितना है तो देखना जरा, बी को पांच गुणा तीन पंद्रह यहां मिले, तीन गुणा दो छह यहां मिले, इक्कीस मिले, एक की वैल्यू आ गई, इक्कीस से गुणा करो, इक्कीस गुणा तीन तिरसठ और तीन लग गए जीरो। तो यहां से जो आपका करेक्ट रिजल्ट होगा वो क्या होगा, सिक्सटी थ्री थाउजेंड। अगर कंफ्यूजन हो रहा है, कंडीशन तो आपको फिर भी जस्टिफाई करनी है, गुणा करके लिख लो दस पंद्रह पच्चीस दस छह और चार, उसके बेसिस पर भी आप निकाल सकते हैं। चलो भाई सवाल नंबर अट्ठाईस देखना। रमेश ने चालीस हजार रुपए का निवेश या इन्वेस्टमेंट करके एक बिजनेस स्टार्ट किया। छह महीने बाद केविन ने बीस हजार रुपए का निवेश करके व्यवसाय में साझेदारी की पार्टनरशिप का सवाल है। यदि वर्ष के अंत में उन्हें दस हजार रुपए का लाभ अर्जित किया तो उसमें केविन का हिस्सा कितना था। देखो एक मेंबर आपके पास रमेश है और दूसरा मेंबर आपके पास क्या है, केविन। अब रमेश का पैसा कितने टाइम तक रहता है भाई, बारह महीनों तक, और केविन का पैसा रहता है छह महीनों तक। क्यों छह महीने बाद आया? जब पार्टनरशिप के कुछ सवाल करवाए थे तो आपको शब्द दिए थे कि बिजनेस वैल्यू क्या होती है। बिजनेस वैल्यू होती है आपका पैसा कितना है और आपका पैसा कितने टाइम लगा है, दोनों का मल्टीप्लाई।
कैसे एग्जाम्पल से समझाया था कि मान लो एक आदमी दस हजार रुपये लगाता है, बिजनेस के शुरुआत से लेकर अंत तक रहता है। एक आदमी पचास हजार रुपये लगाता है लेकिन एक महीने के लिए लगाता है, फिर निकाल लेता है। तो बिजनेस वैल्यू किसकी? एक जना कह देगा कि मैंने तो पचास हजार लगाए थे, दूसरा कहेगा नहीं यार पचास हजार क्यों, मैंने दस लगाए थे लेकिन मैंने पूरे साल तक। तो बिजनेस वैल्यू कैसे निकलती है? दस हजार रुपये बारह महीने के लिए, तो पूरी बिजनेस वैल्यू कितनी होगी? एक लाख बीस हजार रुपये, ठीक है। दूसरे ने पचास हजार लगाए एक ही महीने के लिए या दो महीने के लिए लगा लेता, तो पचास हजार गुणा दो, बिजनेस वैल्यू एक लाख। प्रॉफिट या लॉस या जो कुछ भी होगा उसका डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस वैल्यू से होगा। तो टाइम इसका बारह महीने है और इसका कितना है? छह महीने। हम तो बिजनेस वैल्यू का रेशियो ले रहे हैं, तो इसका इन्वेस्टमेंट है चालीस हजार, इसका है बीस हजार। चालीस और बीस का रेशियो ही ले लो भाई, दो अनुपात एक बन गया। इसे भी सोल्व करोगे तो ये इससे कटेगा, चार अनुपात एक में प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। पांच किसको बताता है? टोटल प्रॉफिट दस हजार रुपए है, केविन का हिस्सा उसमें एक है, एक की वैल्यू निकालोगे, पांच का भाग दे दिया आपने तो कितने रुपए? दो हजार रुपए। इसका पूछता तो इसके हिस्से में आठ हजार आ जाते, ठीक है। चलो भाई सवाल नंबर ट्वेंटी नाइन, स्क्रीन से थोड़ा सा बाहर जा रहा है। देखो इस पैटर्न के अंदर आपसे क्या पूछा गया है, P की वैल्यू आपको बतानी है, ठीक है भाई। एक तो देखो अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप क्या करेंगे, सीधे सीधे कंपैरिजन कर लेंगे, क्योंकि जो राइट वाला जो पार्ट आपके पास वो क्या है, वन माइनस फोर एक्स का होल क्यूब, ठीक है। तो मैं आपको दोनों ही मेथड बता देता हूं। पहले लेफ्ट साइड में one minus sixty four x cube minus का ट्वेल्व एक्स प्लस का पी एक्स स्क्वायर है। इसके इक्वल में जो बात दे रखी है वन माइनस फोर एक्स का होल क्यूब, होल क्यूब करोगे पहले का क्यूब एक माइनस दूसरे का चौसठ एक्स क्यूब, फिर क्या करते हो आप माइनस तीन गुणा में पहले का स्क्वायर गुणा दूसरा, तो ये कितना आ जाएगा माइनस का बारह एक्स। फिर अगले वैल्यू तीन गुणा में पहली वैल्यू इंटू दूसरी का स्क्वायर, ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी तो चार चौक सोलह तीन अड़तालीस एक्स स्क्वायर। ये जस्टिफाई, ये जस्टिफाई, ये जस्टिफाई, इसको तो होना ही था। ये वैल्यू इसके बराबर है, कंपेयर करोगे पी एक्स स्क्वायर बराबर अड़तालीस एक्स स्क्वायर, पी की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी फोर्टी एट। अगर किसी बच्चे की फॉर्मूले पर ठीक ठीक कमांड है तो वो तुरंत पकड़ लेगा कि एक्स स्क्वायर का असल में कोफिशिएंट कितना आएगा, तो वो पाएगा तीन गुणा में एक गुणा में माइनस चार का स्क्वायर, अड़तालीस। हो गया सवाल खत्म। अगर फॉर्मूले पर ठीक कमांड नहीं है आप लिख करके कंपेयर कर सकते हो। एक दूसरा तरीका ये भी तो है, आप क्या करो इसमें देखो किसी वैल्यू को हटा दो, जैसे अगर x को जीरो कर दें तो फिर तो p भी खत्म हो जाएगा, ऐसा तो कर नहीं सकते।
X की वैल्यू क्या कर दें वन, क्योंकि आपको पता चला कि जो लेफ्ट में वैल्यू है वही राइट में है। X की वैल्यू वन रख लो तो एक माइनस चौसठ माइनस बारह प्लस पी बराबर एक माइनस चार माइनस तीन का क्यूब सत्ताईस। P की वैल्यू देखना जरा, ये पार्ट आपका इधर चला गया, ये भी इधर चला गया, चौसठ में बारह जोड़ा छिहत्तर, छिहत्तर में से ये माइनस हो जाएगा अट्ठाईस, कितना बचा भैया आपका अड़तालीस, लिखा जा सकता है। दूसरा मेथड ये है। देखो देखने में आपको आसान ये लगेगा, अगर आपका मेहनत करने का मन नहीं है तो आपको ये लगेगा इससे हो ही रहा है। मेरा ये मानना है ये तरीका सबसे आसान है, क्योंकि एग्जाम अप्रोच में ये सवाल सीधे सीधे आप माइंड में लिख सकते थे कि P की वैल्यू क्या निकल के आएगी आपकी 48। फॉर्मूले पर कमांड होगी तभी ऐसा संभव है। चलो भाई एक डीआई का सवाल भी डिस्कस कर लेते हैं। और ध्यान रखना अगले वाले जो मॉक टेस्ट होगा उसका लेवल काफी अच्छा होगा। हो सकता है उस मॉक टेस्ट में हम लोग एक घंटे में या एक घंटे पांच मिनट में सवाल ही पच्चीस डिस्कस कर पाएं, लेकिन सीखने लायक उस मॉक टेस्ट में कई सारी बातें होंगी। देखो दी गई तालिका का ध्यानपूर्ण अध्ययन करें और कुछ क्वेश्चन है उनका रिप्लाई करना है। देखना ईयर दे रखा है 2010, 11, 12, 13, 14 और number of students that appeared for an examination, किसी एग्जाम के अंदर अपीयर होने वाले स्टूडेंट, फिर नीचे दे रखा पास होने वाले स्टूडेंट, उससे नीचे दे रखा है number of student pass with distinction, मतलब कितने स्टूडेंट के डी लगा है। डी अमूमन क्या कब लगता है, 75% से ऊपर मार्क्स आते हैं तब। देखो the percentage of student who have passed with distinction in the year 2012 में 2012 में वो स्टूडेंट जो डिस्टिंक्शन के साथ पास हुए उनका परसेंटेज कितना है। 2012 में टोटल स्टूडेंट कितने हैं भैया आपके पास 840। ये शायद हम लोग पहले भी एक डीआई में कर चुके हैं, सेम ही डीआई थी। डी कितनों के लगा है 210 के, प्रतिशत में बदलना है गुणा सौ, इक्कीस चार चौरासी, चार का भाग दे दोगे तो रिजल्ट कितना आ जाएगा 25%। ठीक है, ये हो गया आपका रिजल्ट। चलो भाई ये आज का हमारा जो सेशन है वो कंप्लीट हो गया है मॉक टेस्ट थ्री। और आगे अभी तक अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो पीडीएफ के लिए बिल्कुल आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके फाइल सेक्शन में जाएंगे तो आपको पुरानी भी पीडीएफ मिल जाएंगी। और अपनी पीडीएफ की एक अच्छी बात यह है कि जब भी आप किसी भी पीडीएफ को ओपन करते हैं तो उसमें आपको दिखा मिल, लिखा हुआ मिलता है कि click here for video class. तो जैसे ही आप पीडीएफ के अंदर भी क्लिक कर देते हैं तो तुरंत के तुरंत आप उस वीडियो पर चले जाते हैं। ऐसा कोई भी सिनेरियो नहीं है कि मान लो आपने क्लास नंबर देखी 57, अब आप ढूंढ रहे हो यूट्यूब के ऊपर क्लास 57, अगर आपके पास पीडीएफ है 57 नंबर की क्लास में आपको पता चला कि इतने नंबर के सवाल में डाउट है, तुरंत क्लास 57 पर क्लिक किया, तुरंत के तुरंत आप वीडियो क्लास में चले गए, वहां पर उसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके देख लो कि वो सवाल कहाँ करवाया जा रहा है। तो स्टार्टिंग में जो 1730 या उससे भी ज़्यादा सवाल हमने डिस्कस किए थे सारे के सारे अपनी सीरीज के अंदर इंपॉर्टेंट है।
कोई बच्चा नया भी जुड़ा है, मान लो अभी एग्जाम नहीं दे रहा, भविष्य में उसे देनी है, रेलवे की तैयारी कर रहा है या स्टेट लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहा है, तो वो भी उनको देख सकता है, ठीक है। एसएससी, सीडीएस, बैंक वगैरह के लिए अभी थोड़े ही दिनों में study iq ऐप पर भी कोर्स लॉन्च होने वाला है। उम्मीद है जनवरी के फर्स्ट वीक में वो लॉन्च हो जाएगा। चलो भाई, किसी भी टाइप के आपके सजेशन है तो बिल्कुल आप क्या करें, कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं। क्लासेस कैसी लगती हैं एटलीस्ट कमेंट करके जरूर बताएं। वो डाउट आपका जो डाउट ग्रुप है वहां पर आप पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर आपका दिन रात सब मंगलमय हो। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।